बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सादिया आसिफ, ज़ायके की दुनिया में एक छोटा सा नाम। आज मैं आपको Russian salad बनाना सिखा रही हूँ। बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही मज़े का बनता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरे channel cooking Shooking with Sadia को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी ये वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। सबसे पहले मैंने एक पतीली में पानी लिया है और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ गाजर, बारीक चॉप की हुई एक अदद गाजर ली है मैंने। और साथ ही मैं इसके अंदर डाल रही हूँ मटर के दाने एक प्याली। अब हम इसमें शामिल करेंगे आलू, एक अदद लिया है, इसको भी मैंने बारीक काट दिया है। अब हम इसमें शामिल कर रहे हैं कॉर्न यानी भुट्टे के दाने, वो भी हमने शामिल कर दिए। अब मैंने इसमें कोई नमक शामिल नहीं किया है और ना ही मैंने कोई और चीज़ डाली है। बस हम इसको इसी तरह हाई फ्लेम में उबाल देते हैं ताकि ये कच्ची सब्ज़ी जो है थोड़ी सी पक जाए, मटर, आलू और भुट्टे के दाने थोड़े गल जाएं। जब तक हम ये नेक्स्ट स्टेप पे आ जाते हैं अपने। पहले मैंने लिया है एक बाउल और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दो चम्मच मेयोनीज़ के। अब साथ ही मैं इसके अंदर ये क्रीम शामिल कर रही हूँ। आप चाहें तो कोई सी भी क्रीम इस्तेमाल कर सकते हैं, मेरे पास ये थी इसलिए मैंने ये वाली क्रीम दो चम्मच इसके अंदर शामिल कर दिए हैं। पूरी क्रीम शामिल नहीं की है, सिर्फ दो चम्मच लिए हैं। अब साथ ही हम इसके अंदर ये मसाले ऐड करेंगे। पिसी हुई काली मिर्च ली है मैंने बिल्कुल हाफ़ टी स्पून और सफ़ेद मिर्च ली है ये भी हाफ़ टी स्पून। नमक हस्ब ज़ायका लिया है और चीनी एक चम्मच ये इस्तेमाल कर रही हूँ मैं। ये सारे अज्जा हमने इसके अंदर डाल दिए हैं और स्पून की मदद से मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर देती हूँ आपस में। अब साथ ही ये मैंने लिया है सेब, एक अदद लिया है, इसे मैंने बारीक काट दिया है। खीरा एक अदद लिया है, इसको भी मैंने बारीक काट दिया है। कॉकटेल इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मुझे मज़ीद और कोई अच्छे फ्रूट मिले नहीं, इसलिए मैंने ये कॉकटेल ले लिया है। अब साथ ही मैंने इसमें सेब शामिल किया है और खीरा शामिल किया है। और अब ये कॉकटेल, इसका मैंने पानी नहीं निकाला है, इसको हम पानी समेत ही शामिल कर देंगे पूरा कॉकटेल। और ये देखिए हमारी सब्ज़ियाँ भी गल चुकी हैं, इसका मैंने पानी निकाल दिया है। अब ये सब्ज़ियाँ भी मैंने इसके अंदर शामिल कर दी सारी। अब हम इसे स्पून की मदद से तमाम चीज़ों को अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए मैंने इन तमाम सब्ज़ियों को अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है और ये हमारा सैलेड कितना कलरफुल बन के तैयार हो चुका है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, वरना इसे प्लीज़ फ्रिज में रख के ठंडा करके खाइएगा, इसका मज़ा और भी दोबाला हो जाएगा। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी आपसे एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।